नमश्कार स्वागत आपका सेहत मन्ध नुसके में मैं हूँ आपके साथ सुमन आरने की दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जीरे की लेकिन ये जीरा आम जीरे से अलग है दिखने में जरूर ये आम जीरे की तरह लगता है लेकिन इसका रंग है काला सबजी या चावल के स्वाद को बढ़ाने के लिए इसका अस्तमाल किया जाता है लेकिन आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि इसके बहुत से और शदिलाब भी है हम बात कर रहे हैं काले जीरे की आज इस वीडियो में आप जानेंगे काले जीरे के फाइदे और नुकसान के बारे में लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूले ताकि जब भी ऐसी कोई नई वीडियो आए तो इसकी नोटिफिकेशन आपको मिले सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक पर आईवर्वेद में काले जीरे का समाल विशेश रूप से वजन को कम करने के लिए किया जाता है इसका स्वाद बेहत कड़वा होता है और तासिर गर इसकी जो जड़ होती है उसका स्वाद नारियल की तरह होता है इसकी जड़ से लेकर पत्या बीज सभी बेखत फायदेबन है आजकल वजन कम करने के लिए हम बहुत कुछ करते हैं बहुत से नुस्खे अपनाते हैं लेकिन आउरवेद में काले जीरे का अस्तमाल सदियों से वेट लोस में प्रभावी माना गया है काले जीरे का चूरण का प्रयोग नियमित रूप से करने से वजन कम करने में मदद मिलती है एक्जीमा या किसी तरह की त्वचा संबंधी समस्या के समाधान के लिए भी काले जीरे का स्तमाल फायदी मन्द हो सकता है यह सूजन को कम करने और किसी तरह के खाओ को जल्द ठीक करने में असरदार है डियाबेटीज की समस्या से परिशान लोगों के लिए भी काले जीरे का सेवन फाइदी मन्द है ये शरीर में इंसुलिन को बढ़ाने का काम करता है इसका सेवन टाइप वन और टाइप टू दोनों डियाबेटीज से पीडित मरीज कर सकते हैं वहीं सफेद दाग के समस्या में भी काले जीरे का उप्योग किया जा सकता है शरी के किसी भी हिस्से में सफेद दाग की समस्या होने पर उस जगा इसका पेष्ट लगाने से लाब मिल सकता है दोस्तों इसके सेवन से पहले किसी भी आरुविदिक डॉक्टर से सरहा जरूर ले ताकि वो आपको काले जीरे के सेवन की सही सही खुराग बताएं वहीं वो बहिलाए जो गर्भवती है या स्तन्पान करा रही है उन्हें कालِ जीरे के सेवन से पहले डॉक्टरी सलहा जरूर लेनी चाहिए वहीं वो लोग जिने दिल संबंधी कोई परिशानी है या लीवर से जुड़ी किसी परिशानी से जूच रहे हैं उन्हें भी डॉक्टरी सला के बाद ही काली जीरे का सेवन करना चाहिए अगर आपको kidney की भी कोई परेशानी है तो इसके सेवन से पहले डॉक्टर की सलाज जरूर ले इसका जादा सेवन करना आपको नुकसान भी कर सकता है सुवाग में कड़वा और तासीर में गर्म होने की वज़ा से इसका सेवन करने से पेट दर्द और उल्टी की समस्या हो सकती है कुछ लोगों में काले जीरे के सेवन से चक्कर आने की समस्या भी हो सकती है उजित मातरा में इसका सेवन ना करने से आखों से पानी आने की समस्या भी हो जाती है जी भी में सूजन और स्किन एलर्जी भी इसके गलत सेवन से हो सकती है दोस्तो आज इस वीडियो में हमने बात की काले जीरे की उमीद करते हैं आप कोई वीडियो पसंद आई होगी अगर आप हमसे कुछ और भी जानना चाहते हैं किसी हर्ब के बारे में किसी स्पाइसेस के बारे में या कोई फल या सबजी के बारे में तो आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं आज इस वीडियो में इतना ही खुश रहें तंदरुस तरहें नमशकार